कि हलो एविवन आजम पढ़ेंगे एंसे अटी क्लास 7 जोग्रफी का चाप्टर थर्ड आज चेंजिंग अर्थ इस चाप्टर में स्टार्टिंग में हमें लीथोस्फेरिक प्लेट्स की बार में बताया लीथोस्फेर लीथोस्फेर है लीथोस्फेर इस बीवन प्लेट्स जोड़ खाट को चाप्र पूर्चिन चीजियर को फाट वritवला देकन लीथोस्फेर जीथी 10 प्लेट्स ग्रेट्स फाट्स में बता हुआ ठाल विल्या स्ट फाल लेगशेंə और इनकी जो मुवमेंट है इसका रीजन है मॉल्टन मैगमा इंसाइड अर्थ मतलब अर्थ के अंदर मॉल्टन मैगमा होता है आप कोई भी लिक्विट सचीज समझ लीजे मालिजी आप गम गलू होती है ना गलू को आप पका रहे हैं और वो जब पकेगी तो वो गाड़ी स ब्रूं मेगम मैंहीं मैट की शहती है वो भी मॉयद करती है और जो मॉल्टन मैमा मैगम है इन मॉव करता है और यह जो मॉवमेंट है इन इस प्लीड कीर अन सीन ही मो searching आके अर्च के मॉवमेंट में उपके मॉवमेंच की मॉवमेंट है निस को दिवाइड कर सकते हैं परГ एंडोजनिक का मतलब होता है अंदर की तरफ, इंसाइड एंडो का मतलब, जैनिक का मतलब होता है ओरिजन, मतलब जिसकी उत्पत्ती एर्थ के अंदर से हुई है, एंडोजनिक, एक्सोजनिक, एक्सो का मतलब आउटसाइड, बाहर, जैनिक का मतलब ओरिजन, तो जो बाहर से तो एर्थ की दो टाइप की मुवविमेंट्स हो गई, एक एंडोजनिक और एक एक्जोजनिक, एंडोजनिक में कुछ आती है, सुदन फोर्सेस, बतल जब जचाती है, जैसे एर्थ्विक्स, भूकम पाता है, एकदम से आचाता है, कुछ इतना हमें पता नहीं होता है, वॉल एंडोजनिक फोर्सेस में ही डायोस्ट्रेफिक फोर्सेस में माउंटिन बिल्डिंग फोर्सेस होती है, मतलब अर्थ की क्या होती है, लितोस्फेरिक प्लेट की मुवमेंट होती है, इससे क्या होता है, थोड़ी थोड़ी मुवमेंट होते होते, काफी ताइम बाद, हजा किसी भी चिज खी से कोई भी लैंड फोर्म है उसके मित्टी उड़ गई हवा की वज़ै से या पानी की वज़जसे पानी भैक्क अब मित्ति के सामें साय चाल फुर दीया वह उन्मstairs होगा इर्चेन मेंक्टी यै कोई यह जो पार्टीकल गएिश्च से वह उसको खुदरके चीज जो आके वहां पर ठहर रही है रुख रही है वह होता है डिपोजिशन और इन क्या करते हैं रिवर्ब करती है वेंट सी वेव और ग्लेशियर अब हमें यही बताया गया है कि एंडोजेनिक जो फोर्स होती है वो सदन फोर्स होती है अटको एक वोल्कैनो और यह काफे स मॉल्टन जो मैगमा है वो निकल के आता है मॉल्टन मैगमा क्या होता है अर्थ की तीन लिएरस होती है तरस्ट मेंटल को तो इसमें जो मैंटल वाले एरिया में मॉल्टन मैगमा होता है इसी टाइप का मॉल्टन मैगमा होता है वो जब बाहर निकल के आता है वेंट के थू कहते हैं और फिर अगर crater जो थोड़ा बड़ा सा वेंट होता है बड़ा सा इडिया होता है उसमें से ashes और gases बहार निकलता है पर similarly क्या होता है लिफोसफेरिक जो प्लेट्स होती है वह मूव करती है लिफोसफेरिक प्लेट्स के मूवमेंट से जो एर्थ में vibrations create और जो vibrations होती है जो अत्मिक रखा है उसी का नाम हमने earthquake रखा है book up रखा है अब earthquake में क्या होता है यह देखिए इस figure से समझते हैं अब इस figure में आप देखिए यह पूरी की पूरी एक figure है इसमें एक हमें focus देख रहा है यह focus वाला जो पाट है यह crust के नीचे की तरफ होता है इसमाइड होता है अजिक रखा है तो अंदर की तरफ से जो जहां से earthquake originate होता है जहां से seismic energy निकलती है origination जो होता है seismic energy का उसको हम focus कहते हैं और उस focus के just ऊपर earth के surface पर crust पर जो एक center होता है focus के just ऊपर जहां से earthquake waves, seismic waves release होती है, उसको हम epicenter बोलते हैं, यह plate boundaries various plates होती है, लिटो-सपेरिक plates होती है, तो यह plate की boundary हमें बताई गई है, और focus के just ऊपर होता है epicenter, और जो seismic waves होती है, epicenter से ही हर तरफ इधर उधर जाके move करती है, फैलती है पूरी earth के जो भी layer होती है crust में आगे की तरफ, epicenter से बड़ा important है, बड़े questions आते हैं इसमें से ध्यान रखेगा की focus क्या होता है interior पार्ट होता है this is where the earthquake occurs it is the origin of seismic energy focus पे earthquake होता है अकर्ट स्टार्ट होता है और यहीं से seismic energy originate होती है epicenter उसके उपर वाला पार होता है focus के उपर वाला crust पे पार्ट होता है उसे epicenter बोलते हैं seismic waves यहीं से आगे की तरफ भढ़ती है अब जो epicenter वाला area होता है वही पर जो earthquake होता है वो काफी जादा dangerous होता है और सबसे जादा नुकसान पहुचाता है और आगे आगे बढ़ते बढ़ते उसकी जो intensity होती है वो decrease होती जाती है अब boxes देख लेते हैं तो activity है अब यह देखे इसमें हमें बताया गया है कि जो earthquake waves होती है वो तीन types की होती है P waves या फिर longitudinal waves उने कहते है यह सब जो है ना 11th class की जो जो जोग्रफी है जो मैं वो कवर करूंगी उसमें पूरा का पूरा पताया है कि P wave क्या होती है S wave अभी के 7th के लिए वो काफी जादा हो जाएगा तो अभी हमें यह जान लेना है कि तीन waves होती है P, S, और L P को हम लोग longitudinal wave और primary waves भी कहते है S को हम secondary waves भी कहते है और transverse wave भी कहते है और L wave जो होती है जो surface wave होती है जो surface पे आके act करती है उसको हम L wave कहते है यह जाद रखना है P, S, और L P primary wave, S secondary wave S को हम transverse wave भी कहते है P को longitudinal wave भी कहते है और L को क्या कहते है surface wave भी question आ सकते है कि surface wave कौन सी होती है क्या नाम होता है इसका एल पी और एस तो बहुत सिंपल है पी प्राइमरी होती है एस सेकेंडरी होती है और लोंगिटुड़न रॉल ट्रांसफर से प्याप कर लिजएगा फिर एर्थक्वेक के बार में बताया गया है कि अर्थक्वेक को प्रेडिक्टर बाना काफी मुश्किल है अगर हम लोग कुछ नैचुरल वेज हैं जिसे लोगोंने काफी सुद्धियों से पता लगाते हैं जैसे कि क्या होता है अनिमल्स को काफी पता लग जाता है फिश्च जो होती है अपने पॉंड में वह बहार निकलने लगती है इस नेक्स प्र निकल के आ जाते हैं फिर हमें एक के स्टड़ी थी हुई है कि 26 जन्वरी हमाले रिपब्लिक दे के दिन 2001 में बहुत ही भायंकर मतलब रिक्टर स्केल पे 6.9 काफी जाता होता है अगर 6.9 75 स्यूपर जो होता है निक्तर स्केल पे आतको यह काफी जाता हमफूल होता है बहुत देंजिस होता है बहुत नु कि अर्थक्वेक जो है वो मेजर करते है हम मशीन से उसका नाम होता है सिस्मोग्राफ और जो मागनिट्यूड होता है यह जो होता है सिस्मोग्राफी इंटेंसिटी मेजर करता है और जो मागनिट्यूड है मागनिट्यूड मेजर करने के लिए हम रिक्टर स्केल का यूज क मैशर अथक्वेक की क्लासिफिकेशन में आता है जो भूच में आया था वो 6.9 अरेक्टर स्केल पहुत बहुत बहुत नुकसान हो था नुकसान हो था देखते हैं कि अटिविटी और निदेखने होती कुछ नहीं होता है इसमें इसमें प्रिपेड्णिस कर सकते हैं जैसे कि कोई अर्थक्वेक आए तो हमें किसी सेफ स्पॉट पर चले जाना चाहिए जैसे कि खुला कोई मैदान होगा या फिर कोई बहुती पक्की जगर जो होते हैं जो मैं पता है कि यह चीज नहीं गिर सकती है और हमें दूर रहना चाहिए किस से फायर प्रेसे जहां पर जन जगह पर चिमनी हो शीशे की खिडकियां हो और इस ताइप की चगह से हमें दूर रहना चाहिए और हमें प्रिपेर रहना चाहिए कि मतलब अवेरनेस इसकी आए अर्थक्वेक तो हम लोगों को फटा फट दूसरों को भी आवायर कर देना चाहिए और बिल्कुल डिज लाइजर लाइंड फॉर्म नेक्स वीडियो है काफी बड़ी वीडियो जाहे की नहीं तो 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 थैंक्य। बच गजु नेक्स्वीडियो में देखेगा यवाला मेजर लाइन फॉर्म्स